Hello guys, welcome back to our channel Rural India Academy. बहुत दिनों के बाद हम आप लोग के लिए वीडियो लेकर आ रहे हैं। आ, थोड़ा सा मैं अपने प्रॉब्लम बताना चाहूँगा दोस्तों। कोविड के केसेस बहुत ज़्यादा बढ़ रहे हैं, जिसके चलते हम अप, अपनी एकेडमी नहीं जा पा रहे हैं, इसलिए आप लोग के पास रेगुलर वीडियोस नहीं आ पा रही है। हम हम एकेडमी नहीं जा पा रहे हैं, फिर भी आ, हमसे जितना बन पा रहा है हम आप लोग के लिए वीडियो बनाने का प्रयास करेंगे। सो, वीडियो चालू करने से पहले एक छोटी सी जानकारी दोस्तों, यदि आप इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा, साथ ही साथ बेल आइकन को भी प्रेस कीजिए ताकि नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंच सके। तो दोस्तों आज का हमने टॉपिक रखा है how to wear your kit. कहने का मतलब ये है, बहुत से लोगों ने हमने कमेंट किया था कि क्या क्या चीज़ें आप यूज़ करते हैं, अपना फुल किट दिखाइए। साथ ही साथ कुछ लोगों ने कमेंट किया था कि पूरा किट कैसे पहनते हैं उसको उसको भी बताइए। तो उसी के बारे में आज मैं आप लोग को बताने वाला हूँ बहुत सारी ट्रिक और मैं क्या क्या चीज़ें यूज़ करता हूँ। So let's begin. So guys, सबसे पहले चालू करते हैं अपने पैरों से। तो मैं यूज़ करता हूँ अपने football socks, जैसे कि स्टीव स्मिथ यूज़ करते हैं। आप किसी को भी रोल आइकन मान सकते हैं। Football socks यूज़ करने का कारण ये है कि इसमें ग्रिप अच्छा बनता है, आपको डबल सॉक्स अप्लाई नहीं करने पड़ेंगे। सो, ये रहे दोस्तों मेरे स्पाइक्स। मैंने अपने स्पाइक्स को निकाल दिए हैं आ, क्योंकि हम अभी सीमेंट विकेट पर प्रैक्टिस कर रहे हैं, घर पर प्रैक्टिस कर रहे हैं, तो ज़रूरत नहीं है। तो जल्दी से आ, मैं अपने football socks वियर कर सकता कर लेता हूँ। आप लोग चाहें तो आप डबल सॉक्स भी यूज़ कर सकते हैं। तो दोस्तों यदि आप professional cricketer बनना चाहते हैं, आपके पास स्पाइक शू होने ही चाहिए। आ, मान के चलिए कि आपके पास यदि स्पाइक शू है, आप प्रोफेशनल लेवल पर cricket स्टार्ट कर सकते हैं। सो गाइस, दूसरी चीज़ों की मैं बात करूं तो इसके बाद मैं पहनता हूं अपना supporter. ये मेरा ऑमटेक्स कंपनी का supporter है। supporter के बारे में आपको बता दूं कि ये हमारे एब्डोमिनल पार्ट को एडजस्ट करता है। आ, साथ ही साथ इसमें अलग से जगह दी हुई होती है दोस्तों कि आपको यहाँ पर आ, जो <clears throat> abdominal guard है वो आप आसानी से यहाँ पर फिट कर सकते हैं। सो, दोस्तों कुछ इस प्रकार से आपको फिट करना है। ऊपर से भी देख लीजिए आप, कुछ इस प्रकार से आपको फिट करना है। साथ ही साथ आपने सीधे जब वियर करेंगे, सीधे जब आप इसको पहनेंगे तो ध्यान रखेंगे दोस्तों इस बात का कि आप इसको ड्राई फिट के अंदर भी पहन सकते हैं। कई कई लोग ऊपर भी पहनते हैं, ड्राई फिट नहीं पहनते हैं। तो ये आपके कंफर्ट जोन के ऊपर डिपेंड करता है कि आप कैसे पहनते हैं। मैं ड्राई फिट के नीचे पहनता हूँ दोस्तों। सो ये आप ये देख लीजिए, ऊपर से एक बार और देख लीजिए कि ये कैसे नज़र आता है, कैसे आपको फिट करना है। मेरे ख्याल से आप लोग को जानकारी मिल गई होगी कि आपको कैसे supporter को पहनना है। सो गाइस, इसके बाद मैं पहनता हूं अपना डुअल थाई गार्ड। मेरे पास प्रोटोस का भी डुअल थाई गार्ड है। आप चाहे तो दो पेयर डुअल थाई गार्ड रख सकते हैं। मैं ज़्यादातर मैचेस में इस वुड वॉकर के जो मेरे डुअल थाई पैड है उसको यूज़ करता हूँ। तो मैं सबसे पहले इनको निकाल लेता हूँ, साथ ही आपको बताता हूँ कि जल्दी से आप इसको कैसे पहन सकते हैं। तो दोस्तों आप यहाँ पर अपने जो थाई का जो प्रोटेक्शन है दोस्तों वही आपको प्रोटेक्ट करना है। ध्यान रहे कि आपका जो थाई है, ये वाला जो पार्ट है वो कमर के ऊपर ही होना चाहिए, क्योंकि जब कभी भी हम साइड ऑन खड़े होते हैं तब बॉल यहाँ पर लगने का डर होता है, जिसको प्रोटेक्ट करने के लिए यहाँ पर अलग से प्रोटेक्शन दिया गया है। तो आपको कुछ इस प्रकार से यूज़ करना है दोस्तों। तो दोस्तों अब मैंने पहन लिया है अपने डुअल थाई पैड को। इसके बाद हम पहनने वाले हैं अपने पैड्स को। तो दोस्तों मैंने पहले से ही अपने जो पैड्स होते हैं उनको बहुत ज़्यादा एहतियात से संभाल के रखना पड़ता है, क्योंकि जब कभी भी आप रनिंग करेंगे, बैट बैटिंग करते वक्त रनिंग कर रहे हैं, तब आपको कंफर्टनेस हंड्रेड परसेंट मिलनी चाहिए दोस्तों। इस बात को हमेशा याद रखिए कि कंफर्टनेस आप लोग के लिए ज़्यादा ज़रूरी होता है, ना कि ब्रांडिंग। यदि आपको छोटे से सस्ते कंपनी में भी कंफर्टनेस कंफर्टनेस मिल रही है, आप उसको ज़रूर ट्राई कीजिए। तो बिना किसी देरी करते हुए जल्दी से हम पहन लेते हैं अपने लेग गार्ड्स को। सॉरी, तो मैं सबसे पहले पहनता हूँ अपने लेफ्ट वाले पैर के लेग गार्ड को। तो दोस्तों बात कर ली जाए दूसरे इक्विपमेंट के बारे में, हम जैसे ही बॉडी के अपर पार्ट में आते हैं तो सबसे पहले आ, मैं अपने आर्म गार्ड को अपने आर्म में पहन लेता हूं, क्योंकि बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है। आपने हाल ही के मैच में देखा होगा कि मोहम्मद सामी की जो हाथ है वो मिचेल स्टार्क के बॉल लगने से शायद टूट गई थी। तो आपको ऐसा नहीं करना है दोस्तों, आपको बिल्कुल अपने आर्म गार्ड को पहन के खेलना है। तो दोस्तों आर्म गार्ड को पहनने के बाद इसके बाद मैं पहनता हूँ अपने एस जी के हेलमेट। कई लोग बोल रहे थे कि ये श्री का हेलमेट है, तो ये श्री का हेलमेट नहीं है, एस जी का हेलमेट है। काफ़ी रिलायबल है और बहुत बार मुझे इसने प्रोटेक्ट किया है। तो सर में बॉल ना लगे इसके लिए आपको सेफ्टी cricket खेलना बहुत ज़रूरी है। तो हेलमेट को आपको पहनना ज़रूरी है, साथ ही साथ आपको इसको नेसेसरी रूप में आपको खेलना ही है इसको पहन के। तो दोस्तों इसके बाद मैं अपने ग्लव पहन लेता हूँ, जो कि मेरे एन बी के हैं। आपने आप लोग पहले से ही जानते हुए हैं, जिन्होंने अनबॉक्सिंग की वीडियो देखी होगी उनको पता होगा। तो हमारे पास बहुत से आ, cricket equipment है दोस्तों, अगर सबको दिखाना चालू कर दिए हम तो हमें लगभग लगभग बीस से पच्चीस मिनट लग जाएंगे। तो आप लोगों ने कमेंट किया था कि क्या क्या चीज़ें यूज़ करते हैं, आ, साथ ही साथ आप कैसे kit को वियर करते हैं, उसके बारे में वीडियो बनाइए। तो सब्जेक्ट आप देख ही सकते हैं दोस्तों। उसके बाद मैं लेता हूँ अपना बल्ला। ज़्यादातर मैं यूज़ करता हूँ इंग्लिश विलो का, लेकिन जब कभी भी मैं प्रैक्टिस करता हूँ दोस्तों तो मैं कश्मीर विलो का भी यूज़ करता हूँ, क्योंकि इसी बैट से दोस्तों मैंने खेलना सीखा था, कश्मीर विलो के बैट से खेलना सीखा था। आ, तब उसके बाद जाके हमने इंग्लिश विलो बैट परचेस की थी। साथ ही साथ इसका जो नॉक है और इसका जो पंच है वो काफ़ी अच्छा है दोस्तों। So please stay safe in home और अच्छा cricket खेलना। कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताना कि कैसा लगा वीडियो। तो दोस्तों आपको कौन से टॉपिक पर वीडियो चाहिए ये भी हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताएं। और हाँ दोस्तों, यदि आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो अपने दोस्तों में इसको शेयर करना ना भूलें। तब तक के लिए अपना ख्याल रखिए, दुआओं में याद रखिए और प्लीज़ वियर मास्क।